आज भी याद है मुझे वो दूर गूंजता ट्रेन का हॉर्न, जो आज भी मुझे अपनी ओर खींचता है और जिसमें मुझे अपना भविष्य नजर आता है। और सच कहूं तो अब वही मेरा जुनून है, वही मेरी जिद है और वही मेरा सपना।
तो आपकी इसी जिद जुनून और आपके सपने को पूरा करने के लिए हमेशा की तरह एक बार फिर आपके साथ खड़ा है आपका अपना SSC maker परिवार, जिसने सपने देखने वाले लाखों बच्चों के सपनों को अपना सपना माना और पूरी जान झोंक कर उन्हें उनकी मंजिल तक पहुंचाया।
तो यदि आप में भी है वही जिद और वही जुनून, तो हम हैं आपके साथ। railway में एएलपी तथा टेक्नीशियन बनने का सपना देख रहे विद्यार्थियों के लिए SSC maker लेकर आया है पायलट बैच, जिसे बेहतरीन अनुभवी अध्यापकों की टीम ने मुख्य रूप से railway ALP तथा टेक्नीशियन के एग्जाम के लिए तैयार किया है।
तो देरी किस बात की, आज ही ज्वाइन करें हमारा पायलट बैच और अपने सिलेक्शन की जिम्मेदारी हमें सौंप दे।
पायलट बैच ज्वाइन करने के लिए डाउनलोड करें SSC maker ऐप और दिए गए नंबर पर कॉल करें।
हेलो दोस्तों, मैं राहुल यादव स्वागत करता हूं आपके अपने प्यारे से परिवार SSC maker पर। तो बताइए आप कैसे हैं सब लोग? आप सब लोग कैसे हैं? सारे के सारे बच्चे कमेंट करें, ऑडियो या वीडियो क्लियर है? सारे के सारे बच्चे बताएं कि आवाज आ रही है या नहीं आ रही। राम राम सर जी, Ram Ram. Good evening Manoranjan Kumar, good evening. सारे के सारे बच्चे कमेंट करें शाबाश। कौन कौन जुड़ चुका है मुझसे? सारे के सारे बच्चे कमेंट करें शाबाश। कौन कौन स्टूडेंट यहां पर मौजूद है, सारे के सारे बच्चे एक बार कमेंट करें। गुड आफ्टरनून, जय भीम भाई, good evening sir, good evening. तो सारे के सारे बच्चे यहां पर जुड़ चुके हैं। आपको पता है कि मैं रोजाना आपको तीन बजे जो railway के railway से संबंधित प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो आपको करवाने का काम करता हूं, या railway के जो आपके किसी भी एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सारे के सारे क्वेश्चनों पर मैं चर्चा करता हूं। तो आज भी हम आपके सामने railway से संबंधित जो क्वेश्चन है उन्हीं की एक टेस्ट सीरीज मैं आपके सामने लेकर आया हूं।
तो मैं आपको बता देता हूं सबसे पहले कि railway ALP और टेक्नीशियन का पायलट बैच चला हुआ है, जिसकी फीस कितनी है, मात्र तीन सौ पचास रुपये। इस फीस की जो आपका ये बैच है इसकी खास विशेषता ये है कि इसमें लाइव प्लस रिकॉर्डिंग क्लास मिलेंगी, क्लास नोट्स मिलेंगे आपको, एक्सपर्ट फैकल्टी पढ़ाने का काम करेगी और डाउट सेशन आपके क्या होंगे, क्लियर होंगे। अगर आपसे कोई ये पूछे कि इस बैच में अन्य क्या है, तो आपको मैं एक विश्वास दिलाता हूं कि इस बैच में आपको जो भी टीचर पढ़ाएंगे वो आपका जो भी कंटेंट आपको प्रोवाइड करवाएंगे वो आपका सफिशिएंट रहेगा, आपका सही रहेगा, बिल्कुल एग्जाम के रिलेवेंट रहेगा। तो आप विश्वास कीजिए और बिना देर किए इस बैच को एनरोल कीजिए। तो सबसे पहले मैं आपको जो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है वो क्वेश्चन देखते हैं, क्या क्वेश्चन है। देखो, जो हमारा पहला क्वेश्चन है, विटामिन जो खट्टे फलों में पाया जाता है तथा चर्म को स्वस्थ रखने में जरूरी होता है, वो कौन सा विटामिन है भाई? ऐसा कौन सा विटामिन है जो आपके खट्टे फलों में पाया जाता है और आपकी स्किन को हेल्दी रखने में आपका उपयोगी होता है, यूजफुल होता है। सारे के सारे बच्चों को राम राम, गुड इवनिंग, राधे राधे। तो सारे के सारे बच्चे एक बार जल्दी से कमेंट कीजिए और सेशन को शेयर जरूर कर दीजिए। आलोक यादव ने सही आंसर दिया है सबसे पहले। तो देखो, अगर बात की जाए विटामिन जो खट्टे फलों में पाया जाता है और चर्म को सही स्वस्थ रखने में मदद करता है, वो कौन सा विटामिन है? तो याद रखना उस विटामिन का नाम है विटामिन है सी। क्या नाम है? विटामिन है सी। तो आपसे कोई पूछ ले कि चर्म जो आपकी त्वचा होती है उसके लिए या खट्टे फलों में कौन सा विटामिन पाया जाता है, विटामिन है सी पाया जाता है। अब आपको एक दो बातें बता देता हूं विटामिन सी से संबंधित। अगर आपसे कोई पूछ ले कि विटामिन सी का विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है, तो याद रखना विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है, एस्कोर्बिक एसिड। अगर विटामिन सी का रासायनिक नाम पूछ लिया जाए तो क्या नाम है, एस्कोर्बिक एसिड या एस्कोर्बिक अम्ल। क्या नाम है? एस्कोर्बिक अम्ल है। अगर विटामिन सी से संबंधित आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो आपको याद रखना है किसमें पाया जाता है, खट्टे फलों में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? खट्टे फलों में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? खट्टे फलों में। आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि बताइए दूध में कौन सा विटामिन नहीं होता, दूध में कौन सा विटामिन नहीं होता, जो मिल्क होता है इसमें कौन सा विटामिन नहीं होता, तो आपको याद रखना है दूध में आपका विटामिन है सी नहीं होता। दूध में कौन सा विटामिन नहीं होता, तो याद रखना विटामिन है सी। ये जो आपका विटामिन होता है ये दूध में नहीं पाया जाता। रह जाएगी बात ध्यान में। तो पहला जो क्वेश्चन है इसका आंसर क्या आ जाएगा, विटामिन ए सी आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं शाबाश, जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है।
निम्न में से किसकी कमी से मधुमेह होता है भाई? जो आपको डायबिटीज होती है वो किसके कारण होता है? पहला ऑप्शन है ग्लाइसिन, दूसरा ऑप्शन है हीमोग्लोबिन, तीसरा ऑप्शन है हिस्टामिन और चौथा ऑप्शन है इंसुलिन। बताइए किसकी कमी के कारण आपको मधुमेह रोग होता है, डायबिटीज जो होता है, मधुमेह रोग किसके कारण होता है? सारे के सारे बच्चे कमेंट कीजिए, सेशन को शेयर कीजिए। बताओ शाबाश, मधुमेह रोग किसके कारण होता है? सबसे पहले जो आंसर दिया है अतुल यदुवंशी ने दिया है। तो अतुल यदुवंशी ने जो आंसर दिया है वो बताया सर जो डायबिटीज होता है वो किसके कारण होता है? इंसुलिन के कारण होता है। किसके कारण होता है? इंसुलिन के कारण होता है। अब देखो आपको मैं दो चार बातें बताता हूं, ये आपको याद रखनी है। पहला ही पॉइंट आपसे पूछा जाए कि इंसुलिन हार्मोन, इंसुलिन हार्मोन को कौन स्रावित करता है? तो आपसे कोई पूछे कि इंसुलिन हार्मोन का फॉर्मेशन कौन करता है, तो याद रखना पैनक्रियाज। अग्नाशय जो होता है, अग्नाशय, इससे इंसुलिन हार्मोन का स्रावण होता है। सर अग्नाशय में भी किससे होता है? तो आपको याद रखना है अग्नाशय में पैनक्रियाज के अंदर आपकी क्या पाई जाती है? पैनक्रिएटिक सेल पाई जाती है। क्या पाई जाती है? पैनक्रिएटिक सेल पाई जाती है। और ये पैनक्रिएटिक सेल कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के होते हैं। अल्फा, बीटा, डेल्टा और एफ सेल होते हैं भाई। अल्फा, बीटा, डेल्टा और एफ सेल। सारे के सारे बच्चे एक बार कमेंट करेंगे कि पैनक्रियाट में, पैन, पैनक्रियाज में कितने प्रकार की सेल पाई जाती हैं? चार प्रकार की सेल पाई जाती हैं। तो याद रखना पैनक्रियाज में चार प्रकार की सेल पाई जाती हैं, अल्फा, बीटा, डेल्टा और एफ सेल। अगर इंसुलिन हार्मोन से संबंधित पूछा जाए तो याद रखना इंसुलिन हार्मोन, इंसुलिन हार्मोन की अगर बात की जाए तो इसकी फॉर्मेशन करने का काम कौन करता है? बीटा सेल करता है। कौन करता है? बीटा सेल करता है। चलो सर ये बात तो हमें समझ में आ गई कि इंसुलिन हार्मोन का स्रावण कौन करता है? बीटा सेल करता है। अब आपसे एक दो क्वेश्चन और पूछे जाएंगे। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, बताइए वो कौन सा खनिज है, वो कौन सा खनिज है जो इंसुलिन हार्मोन फॉर्मेशन में हेल्प करता है? तो कौन सा है? जिंक। इंसुलिन हार्मोन के फॉर्मेशन में कौन सा हेल्प करता है, कौन सा खनिज है? जिंक है भाई। कौन सा है? जिंक। अगर आपके शरीर में इंसुलिन की अगर मात्रा कम स्रावित हो, अगर इंसुलिन का हाइपोसिक्रेशन हो, इंसुलिन हार्मोन कम बने, तो आप किसके, किस रोग से ग्रसित हो जाएंगे? तो याद रखना हाइपरग्लेसेमिया हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हाइपरग्लेसेमिया, हाइपरग्लेसेमिया हो जाएगा। मैंने क्या बताया, अगर इंसुलिन हार्मोन कम बना तो आपके ब्लड के अंदर शुगर की मात्रा बढ़ जाएगी, और ब्लड के अंदर शुगर की मात्रा बढ़ने को ही क्या कहा जाता है? हाइपरग्लेसेमिया कहा जाता है। हिंदी में भी यही नाम होता है, लिख देता हूं मैं, हाइपरग्लेसेमिया। क्या होता है? हाइपरग्लेसेमिया।
हाइपरग्लेसेमिया। अब मुझे एक बात बता दीजिए सारे के सारे बच्चे कमेंट करके कि जो वर्ल्ड डायबिटीज डे है, जो आपका मधुमेह दिवस है, वो कब मनाया जाता है? सारे के सारे बच्चे पांच सेकंड में कमेंट करें कि वर्ल्ड डायबिटीज डे कब मनाया जाता है। वर्ल्ड डायबिटीज डे कब मनाया जाता है? बताओ शाबाश, वर्ल्ड डायबिटीज डे कब मनाया जाता है? सारे के सारे बच्चे कमेंट करें कि वर्ल्ड डायबिटीज डे कब मनाया जाता है। देखो, अगर आपसे कोई पूछे कि वर्ल्ड डायबिटीज डे कब मनाया जाता है तो याद रखना चौदह नवंबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? चौदह नवंबर को मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का अगर सही आंसर पूछ लिया जाए कि आपसे कि डायबिटीज को कौन कंट्रोल करता है या डायबिटीज जो होती है वो किसकी कमी के कारण होता है, किस हार्मोन के कम सीक्रेशन के कारण होता है, इंसुलिन हार्मोन के कम सीक्रेशन के कारण डायबिटीज होता है। क्या होता है? डायबिटीज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए शाबाश, जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है? पौधों एवं पेड़ों का खाना तैयार करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है भाई? जो पेड़ पौधे होते हैं वो अपना भोजन किस प्रोसेस के तहत तैयार करते हैं? ऑप्शन है आपके पास कार्बोहाइड्रेलिसिस, दूसरा ऑप्शन है मेटाबॉलिक सिंथेसिस, तीसरा है फोटोसिंथेसाइजेशन या फोटोसिंथेसिस। बताइए शाबाश, कौन सा ऐसा प्रोसेस है, कौन सा ऐसा प्रोसेस है जिसके तहत पौधे अपना भोजन तैयार करते हैं? कौन सा ऐसा प्रोसेस है जिसके तहत पौधे अपना भोजन तैयार करते हैं? देखो, अगर पौधे अपना भोजन तैयार करते हैं तो उस प्रोसेस का नाम पूछा जाए तो याद रखना क्या नाम है? प्रकाश संश्लेषण। क्या नाम है? प्रकाश संश्लेषण। पौधे अपना भोजन किस प्रोसेस के तहत तैयार करते हैं? प्रकाश संश्लेषण के तहत तैयार करते हैं, फोटोसिंथेसिस से तैयार करते हैं। अब वो फोटोसिंथेसिस से भोजन तैयार करते हैं, इसी का इन्हें क्या कहा जाता है? ऑटोट्रोप्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ऑटोट्रोप्स कहा जाता है। सर ऑटोट्रोप्स का मतलब क्या होता है? स्वपोषी। सर स्वपोषी का मतलब क्या होता है? वो जो अपना भोजन खुद बना लेते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? स्वपोषी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्वपोषी कहा जाता है। अब पौधे अपना भोजन किस प्रकार बनाते हैं? वायुमंडल से CO2 ले लेते हैं और आपका जो आपकी जमीन होती है, जो आपकी धरती होती है, इससे आपका पानी ले लेते हैं। और अगर बात की जाए सूर्य की मौजूदगी में और आपका क्लोरोफिल की प्रेजेंस में, ये क्या बना लेते हैं? ग्लूकोज प्लस ऑक्सीजन बना लेते हैं। क्या बना लेते हैं? ग्लूकोज प्लस ऑक्सीजन बना लेते हैं। अब आपको पता है कि पौधे जब प्रकाश संश्लेषण करते हैं तो वो कौन सी गैस रिलीज करते हैं? ऑक्सीजन गैस रिलीज कर देते हैं। तो ये आपका पौधे अपना भोजन बना लेते हैं, बाद में इसी भोजन का प्रयोग करते हैं। इसी रिएक्शन को क्या कहा जाता है? फोटोसिंथेटिक रिएक्शन कहा जाता है, प्रकाश संश्लेषण अभिक्रिया कहा जाता है। तो आपसे कोई पूछे कि पेड़ पौधे अपना भोजन पेड़ पौधे अपना भोजन किस प्रोसेस के तहत बनाते हैं? तो फोटोसिंथेसिस। किसके तहत बनाते हैं? फोटोसिंथेसिस के तहत बनाते हैं। रह जाएगी बात ध्यान में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए शाबाश, स्वतंत्र रूप में पाई जाने वाली धातु कौन सी है? पहला ऑप्शन है सोना, दूसरा चांदी, तीसरा लोहा और चौथा एल्यूमिनियम। बताइए शाबाश, कौन सी ऐसी धातु है जो आपकी फ्री स्टेट में पाई जाती है? बताइए शाबाश, कौन सी ऐसी धातु है जो फ्री स्टेट में पाई जाती है? सारे के सारे बच्चे कमेंट करें। आपको अपने लिए पढ़ना है, किसी दूसरे के लिए नहीं पढ़ना। आपका कंपटीशन आपसे खुद से है भाई। आप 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 अपने को जितना बेहतर निखारेंगे उतनी ही तो आपकी क्या होगी, प्रोग्रेस होगी। जब आप अपना कंपटीशन खुद से करेंगे तभी तो आपका जो टैलेंट है वो बाहर निकल कर आएगा। बताइए शाबाश कि जो आपकी फ्री फॉर्म में पाई जाने वाली मेटल कौन सी है? तो ज्यादातर बच्चों ने सही आंसर दिया है। तो सर कौन सी है? सोना। कौन सी है? सोना। ये सोना नहीं, जो आप सोना जो शाम को बातचीत करते हैं वो सोना नहीं। कौन सा सोना? गोल्ड। कौन सा है भाई? गोल्ड। गोल्ड जो होती है वो फ्री स्टेट में पाई जाती है। क्या सिंबल होता है? एयू। क्या सिंबल होता है? एयू। एटॉमिक नंबर तो आपको पता है कितना होता है एयू का एटॉमिक नंबर। तो गोल्ड का जो एटॉमिक नंबर होता है वो कितना होता है? 79। कितना होता है? 79। चांदी को किससे डिनोट किया जाता है? एजी से। किससे डिनोट किया जाता है? एजी से। लोहे को किससे डिनोट किया जाता है? Fe से। और एल्यूमिनियम को किससे डिनोट किया जाता है? एल से। चलो एक क्वेश्चन और बताओ शाबाश, आपसे कोई पूछे कि लिस्ट रिएक्टिव मेटल कौन सी है, सबसे कम क्रियाशील धातु कौन सी है? तो याद रखना सबसे कम क्रियाशील, सबसे कम क्रियाशील धातु पूछ ली जाए, सबसे कम क्रियाशील धातु पूछ ली जाए तो कौन सी है? सोना। कौन सी है? सोना। सबसे कम क्रियाशील धातु पूछ ली जाए तो कौन सी है? सोना। ज्यादातर बच्चे सही आंसर दिए दे रहे हैं। चलो शाबाश, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा। क्लोरोफिल में कौन सी धातु का आयन होता है? बताइए शाबाश। क्लोरोफिल की जो सेंट्रल मेटल होती है वो कौन सी होती है? पहला ऑप्शन है लोहा, दूसरा मैग्नीशियम, तीसरा जस्ता और चौथा कोबाल्ट। बताइए शाबाश। क्लोरोफिल, क्लोरोफिल की अगर बात की जाए, क्लोरोफिल की अगर बात की जाए तो उसकी सेंट्रल मेटल का क्या नाम है? लोहा, मैग्नीशियम, जस्ता या कोबाल्ट। बताइए शाबाश।
सारे के सारे बच्चे बताओ शाबाश, कौन सी पाई जाती है? देखो आपको पता है कि क्लोरोफिल की अगर सेंट्रल मेटल पूछा जाए, यहां से आपको मैं कुछ प्रश्न बताने वाला हूं। अगर आपसे कोई पूछे कि क्लोरोफिल की सेंट्रल मेटल क्या होती है, तो क्लोरोफिल की जो सेंट्रल मेटल होती है वो होती है मैग्नीशियम। क्या होती है? मैग्नीशियम। क्लोरोफिल की सेंट्रल मेटल क्या होती है? मैग्नीशियम होती है। अब देखो आपको पता है ये क्लोरोफिल किस में प्रेजेंट होता है? सर ये होता है क्लोरोप्लास्ट में। किस में होता है? क्लोरोप्लास्ट में। सर ये क्लोरोप्लास्ट क्या होता है? ये पादप को कैसा रंग देने का काम करता है? सर हरा रंग देने का काम करता है। कैसा रंग देने का काम करता है? हरा रंग देने का काम करता है, क्योंकि क्लोरोप्लास्ट के अंदर एक पिगमेंट पाया जाता है जिसका क्या नाम है? क्लोरोफिल। जो पेड़ पौधों को, जो पेड़ पौधे होते हैं उनकी पत्तियों को, उनकी पत्तियों को या फिर जो फल होते हैं उनका हरे कलर के लिए या ग्रीन कलर के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है? तो याद रखना आपका क्लोरोप्लास्ट होता है। सर ये मैटर क्या है? क्या मानव में भी क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है? याद रखना ह्यूमन के लिए जो आपका कलर होता है वो किस पे डिपेंड करता है? स्किन में पाए जाने वाले एक पिगमेंट, स्किन में एक पिगमेंट पाया जाता है जिसका क्या नाम है? मिलेनिन। क्या नाम है? मिलेनिन। ये मिलेनिन रिस्पॉन्सिबल होता है किसके लिए? कलर के लिए। अब इसके कारण कैसे कलर होंगे? या तो किसी व्यक्ति का व्हाइट कलर होगा या कैसा कलर होगा? ब्लैक कलर होगा। मान के चलो आप सिर्फ कहे कि बताइए मानव में प्लास्टिड पाया जाता है, तो याद रखना मानव के अंदर क्या नहीं पाया जाता? प्लास्टिड नहीं पाए जाते। अरे प्लास्टिड क्या होते हैं? प्लास्टिड को हिंदी में कहा जाता है लवक। क्या होते हैं? लवक। और ये प्लांट के अंदर, प्लांट के अंदर आपका कलर पिगमेंट होते हैं। क्या होते हैं? कलर पिगमेंट होते हैं। क्या होते हैं? कलर पिगमेंट होते हैं। तो ये तीन प्रकार के होते हैं, आपको पता है कौन कौन से। एक होता है क्लोरोप्लास्ट, एक होता है क्लोरोप्लास्ट, एक होता है आपका ल्यूकोप्लास्ट, और तीसरा कौन सा होता है? तो याद रखना क्रोमोप्लास्ट। अब एक बात मान के चलो, अगर ये प्लांट, प्लांट से आपका एनिमल सेल में पाते, एनिमल सेल में पाते तो प्रत्येक मनुष्य का रंग कैसा होता? किसी का हरा होता, किसी का लाल होता, किसी का पीला होता, किसी का नीला होता, तो क्या अलग-अलग रंग होता। तो इसीलिए जो एनिमल सेल होते हैं उसमें या ह्यूमन जो होता है उसकी स्किन के अंदर, ह्यूमन जो होता है उसकी स्किन के अंदर आपका कौन सा पिगमेंट पाया जाता है? मेलेनिन, जो केवल दो रंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, व्हाइट एंड ब्लैक के लिए। लेकिन पादप के अंदर प्लास्टिड जो होता है वो आपका सारे के सारे कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, लेकिन क्लोरोप्लास्ट किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है? हरे कलर के लिए। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो क्या आएगा? मैग्नीशियम। क्या आएगा? मैग्नीशियम। रह जाएगी बात ध्यान में। तो किस किस को ये क्वेश्चन समझ में आया जल्दी से थम्स अप कीजिए, शाबाश। सारे के सारे बच्चे कोताही बरत रहे हैं, सेशन को शेयर नहीं कर रहे।
सारे के सारे बच्चे एक बार सेशन को शेयर कीजिए और किस किस को ये क्वेश्चन समझ में आया थम्स अप कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं शाबाश, तब तक हम निम्नलिखित में से कौन मनुष्य में अवशेषी अंग है? भाई मनुष्य का वेस्टिजियल ऑर्गन कौन सा है? वेस्टिजियल ऑर्गन कौन सा है? वेस्टिजियल ऑर्गन मनुष्य का अवशेषी अंग कौन सा है? हम आपके लिए दिन रात मेहनत करते हैं, आपका भी एक उत्तरदायित्व बनता है, एक फर्ज बनता है कि आप गुरु दक्षिणा में ज्यादा से ज्यादा आप वीडियो को शेयर कर सकते हैं और साथ ही साथ आप कमेंट करके ये बता सकते हैं सर हमें चीजें समझ में आ रही हैं। भाई आपका जो ये कमेंट करना और शेयर करने से हमें थोड़ा सा और आपका प्रोत्साहन मिलेगा, जिससे हम और ज्यादा मेहनत करेंगे कि बच्चे हमारे लिए इतना कुछ कर रहे हैं तो हम भी बच्चों के लिए कुछ करें। बताइए शाबाश, बताइए शाबाश, निम्नलिखित में से कौन सा मनुष्य में अवशेषी अंग है? अमित कुमार का कमेंट है सर आप ऐसा पढ़ाएंगे तो हमारा एग्जाम बिना कुछ सोचे समझे निकल जाएगा। बिल्कुल आपके लिए 100% मेहनत की जाएगी, कहीं भी आपको ये नहीं लगेगा कि कंटेंट देने में कोताही कर रहे हैं। तो देखना आपका पहला क्वेश्चन क्या है, जो हमारा ये क्वेश्चन है कि मनुष्य में अवशेषी अंग कौन सा है। छोटी सी बात बता देता हूं, वेस्टिजियल ऑर्गन क्या होते हैं, यहीं पे आपका लिखा है वेस्टिजियल ऑर्गन, इसी को कहते हैं अवशेषी अंग। क्या होते हैं? अवशेषी अंग। अवशेषी अंग क्या होते हैं सर? पहले तो ये हमारे शरीर में कुछ ना कुछ काम करते थे, लेकिन वर्तमान समय में इनका कोई काम नहीं है। भाई पहले तो ये हमारे शरीर में कोई ना कोई काम करने का काम आते थे, लेकिन एट प्रेजेंट इनका कोई काम नहीं है। तो वो कौन कौन से अंग है? तो छोटी सी बात है सुनना, हमारे शरीर में टोटल कितने वेस्टिजियल ऑर्गन है तो याद रखना 5 अवशेषी अंग है। कौन कौन से हैं? सबसे पहला याद रखना विजडम टीथ। विजडम टीथ इसे कहा जाता है अक्कल दाढ़ या अक्कल जाड़। आप में भी आई होगी या अकल नहीं आई है तो अभी नहीं आई होगी, हालांकि अकल से इसका कोई संबंध नहीं है, याद रखना। पहला है विजडम टीथ, दूसरा है टेल बोन, दूसरा कौन सा है? टेल बोन, दूसरा कौन सा है? Tail bone. अगर तीसरे की बात की जाए तो तीसरा कौन सा है? अपेंडिक्स। तीसरा कौन सा है? अपेंडिक्स। चौथा कौन सा है? Body hair, body hair. चौथा कौन सा है? Body hair. और आपका पांचवा कौन सा है? Ear muscles.
ईयर मसल्स। और ईयर मसल्स में भी कौन सी आपकी जो आउटर पार्ट है जिसे हम क्या कहते हैं, पिना कहते हैं। क्या कहते हैं? पिना। अरे ये जो हमारा कान है ये आज के दिन हमारा वेस्टिजियल ऑर्गन है। सर ये कैसे है? अगर ये हट गया तो हम चश्मा कहां पर लगाएंगे, ईयरबड्स कहां लगाएंगे? आपने देखा होगा जो पुराने लोग थे, जो पुराने लोग थे उनके कान क्या थे, बड़े होते थे, लेकिन धीरे धीरे साइज क्या होता रहा है, कम होता रहा है। तो ये कान अब हमारे किसी काम के नहीं। 200-300 साल के बाद आप देखेंगे तो आपको, अब आप कैसे देखेंगे 200-300 साल के बाद, तो याद रखना 200-300 साल के बाद ये कान पूरी तरह से क्या हो जाएंगे, समाप्त हो जाएंगे। तो ये आपके वेस्टिजियल ऑर्गन है। तो कौन कौन से हैं वेस्टिजियल ऑर्गन है? पांच। कौन कौन से हैं? पांच। रह जाएगी बात ध्यान में। सारे के सारे बच्चे कमेंट करो कौन कौन से। विजडम टीथ, अकल दाढ़, टेल बोन जो आपकी पूंछ होती है, पूंछ होती है वो आपकी पूंछ की जो हड्डी होती है वो, अपेंडिक्स, नाम सुना होगा आपने, काफी बच्चों ने अपेंडिक्स का ऑपरेशन भी करवाया होगा, डॉक्टर के पास जाते हैं डॉक्टर तुरंत निकाल देता है। बॉडी हेयर, पहले देखा होगा पुराने लोगों के शरीर पर बालों की संख्या ज्यादा थी लेकिन अब कम हो गई। और पांचवा कौन सा, ईयर मसल्स। तो याद रखना। नेक्स्ट देखो शाबाश, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए शाबाश। आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि शर्करा में सबसे मीठी शर्करा कौन सी है भाई? भाई सबसे ज्यादा मीठी शर्करा कौन सी है, कार्बोहाइड्रेट्स कौन सी है, सबसे मीठी शर्करा कौन सी है? अमित कानोलिया, मैंने आपका कमेंट पढ़ लिया है, चीजों को कॉपी पेस्ट मत किया करो, आप अजीज हो। सारे के सारे बच्चे शाबाश कमेंट कीजिए। शर्करा में सबसे मीठी है फ्रक्टोज, ग्लूकोज, सुक्रोज या लैक्टोज। देखो आपसे पूछा जाए कि सबसे प्राकृतिक रूप से सबसे मीठी शर्करा कौन सी है, तो याद रखना प्राकृतिक रूप से, प्राकृतिक रूप से सबसे मीठी शर्करा, सबसे मीठी शर्करा, सबसे मीठी शर्करा कौन सी है, तो याद रखना कौन सी है, फ्रक्टोज। अगर बात की जाए इसी फ्रक्टोज को क्या कहा जाता है, फलों की शर्करा कहा जाता है, फ्रूट शुगर कहा जाता है। इसी को क्या कहा जाता है, शहद शुगर कहा जाता है, हनी शुगर कहा जाता है, शहद शर्करा, शहद शर्करा कहा जाता है। ग्लूकोज को क्या कहा जाता है, तो याद रखना ब्लड शुगर कहा जाता है, रक्त शर्करा कहा जाता है, ब्लड शुगर कहा जाता है। सुक्रोज की अगर बात की जाए तो इसे कहा जाता है टेबल शुगर, टेबल शुगर कहा जाता है। आप जो घरों में जो आपकी चीनी होती है वो कौन सी शुगर होती है, सुक्रोज होती है। और लैक्टोज का तो आपको पता है इसे क्या कहा जाता है, मिल्क शुगर कहा जाता है। क्या कहा जाता है, मिल्क शुगर कहा जाता है। रह जाएगी बात ध्यान में। तो रक्त शर्करा ग्लूकोज को कहा जाता है, टेबल शुगर आपका सुक्रोज को कहा जाता है, लैक्टोज किसे कहा जाता है, आपका मिल्क शुगर को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए शाबाश।
इस सदी की शुरुआत में हवाई जहाज का आविष्कार किसने किया था? अरे हवाई जहाज का आविष्कार किसने किया था? मोनू यूके सर पिछले क्वेश्चन में आंसर टिक कर दो, बिल्कुल लास्ट में कर दिया जाएगा। अब आगे बढ़िए, आपको सारा का सारा कंसेप्ट बता दिया तो क्वेश्चन देखने की आवश्यकता क्या है। देव वरुण आपको ब्लॉक कर दिया जाएगा अगर आप ऐसी बातें करेंगे। आप अजीज हैं, पढ़ लीजिए। आपके सपने साकार करने हैं आपको, आपके माता पिता की जिम्मेवारी आपको उठानी है। बताओ शाबाश, हवाई जहाज का आविष्कार किसने किया था? तो याद रखना हवाई जहाज का आविष्कार किसने किया था? रॉबर्ट ब्रदर्स ने किया था। किस, सॉरी, राइट ब्रदर्स ने इसका आविष्कार किया था। हवाई जहाज के अगर इन्वेंशन की बात की जाए तो किसने किया था? राइट ब्रदर्स ने। किसने किया था? राइट ब्रदर्स ने। तो ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट देखिए शाबाश, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? सारे के सारे बच्चे कमेंट करें शाबाश, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? पहला ऑप्शन आ रहा है फीमर, ज्यादातर बच्चों का। बताइए शाबाश, सारे के सारे बच्चे कमेंट करें और सेशन को शेयर जरूर करें। बिल्कुल रॉयल राजखान आपकी बात सही है, सारे के सारे बच्चे कमेंट करें। देखो शाबाश, अगर मानव शरीर के अंदर बात की जाए, देखो सारी की सारी बात बताता हूं। एक अडल्ट में आपकी, एक अडल्ट में आपसे ये पूछा जाए कि कितनी बोन होती हैं, कितनी हड्डियां होती हैं, 206 होती हैं। अगर चाइल्ड में पूछा जाए तो कितनी हड्डियां होती हैं, तो याद रखना चाइल्ड में आपकी मोर देन 300 होती हैं, मोर देन 300 होती हैं। अब मैं आपको केवल 2 मिनट में बता देता हूं कि हमारे शरीर में 206 हड्डियां कहां कहां पर होती हैं। केवल 2 मिनट लगेंगी, आप ध्यान से समझना। मैं ये एक प्यारा सा चित्र बना रहा हूं, आप में से कमेंट कीजिए शाबाश कौन से स्टूडेंट का ये चित्र है, आप कमेंट कीजिए। तब तक मैं ये प्यारा सा चित्र बना रहा हूं, आपको बताना है कि ये चित्र किसका है। ये जो मैं पेंटिंग बना रहा हूं ये किस बच्चे की इमेज है, बताना है आपको। तो मैं आपको बताऊंगा कि एक जो मनुष्य होता है उसमें 206 की 206 हड्डियां कहां कहां पर होती हैं, ये आपको याद रखना है। 206 जो हड्डियां होती हैं वो कहां कहां पर होती हैं, ये आपको याद रखना है।
अब ये मत कहना सर इसकी टांग आपने जो लेग है वो आपकी इस प्रकार से बना दी, ये मैंने हाथ बना दिए इसके। बहुत सुंदर से आपकी पेंटिंग बनी है। जल्दी से बताइए किस बच्चे की है ये पेंटिंग, बताओ शाबाश, किस बच्चे की है ये पेंटिंग। देखो अगर आपसे पूछे कि मानव के अंदर कितनी हड्डियां होती हैं, 206, तो उसके ब्रेन में पूछ ली जाए तो कितनी हड्डियां होती हैं, तो याद रखना ब्रेन में कितनी हड्डियां होती हैं सर, 8 हड्डियां होती हैं। जो मनुष्य का खोपड़ी होती है या मनुष्य का जो क्रेनियम पार्ट होता है, कपाल होता है, इसमें कितनी हड्डियां होती हैं, 6। कान में कितनी होती हैं, 3 और 3, कितनी होती हैं, 3 और 3। चेहरे पर कितनी होती हैं, 14। अगर गले में पूछ ली जाए तो कितनी होती है, 1। अगर चेस्ट बोन की पूछा जाए तो कितनी, 1, वी आकार की होती है। अगर पसलियों की संख्या पूछ ली जाए तो कितनी होती है, तो याद रखना पसली होती है 12। कितनी होती है, 12। पसलियों की संख्या 12 होती है। अगर रीढ़ की हड्डी पूछ ली जाए, रीढ़ की हड्डी पूछ ली जाए तो कितनी होती है, 26। कितनी होती है, 26। अगर पैरों में पूछ ली जाए, अगर पैरों में पूछ ली जाए तो कितनी होती है, 31, 31। और इसमें भी कितनी होती है, 31। अगर हाथों में पूछ ली जाए तो 32 और 32। अब देखिए शाबाश, 8 6 14, 14 28, 29, 30 एक चेस्ट की, और 24 54 और 26 80। 80 हड्डी तो हमारी ये हो गई। अब एक हाथ में 32 तो दोनों में कितनी हो गई, 64। एक पैर में 31 तो दोनों में कितनी हो गई, 62। तो 64 62 और 80 कितनी हुई, 126। तो ये होती है हमारी हड्डियां। अब एक बात बताओ मुझे, सिंपल सी बात है, एक छोटी सी बात बताओ कि हमारे शरीर की सबसे छोटी हड्डियां कौन सी होती हैं? सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? छोटी हड्डी पाई जाती है कान में। और मोबाइल फोन में आप किसका यूज करते हैं? सर सिम का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? सिम का। सिम का मतलब क्या है? स से मतलब स्टेपिज या स्टेप्स कहा जाता है। आई का मतलब क्या होता है? इनकस। और एम का मतलब क्या होता है? मैलियस। तो सबसे जो छोटी हड्डी होती है उसका क्या नाम होता है? स्टेप्स होता है, स्टेपिज होता है। क्या होता है? स्टेप्स या स्टेपिज। और कान की तीनों हड्डियों के नाम पूछ लिए जाएं तो स्टेपिज, इनकस और मैलियस। समझ में आई बात? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए शाबाश। तो कान की सबसे छोटी हड्डी होती है स्टेपिज। पादप का प्रजनन अंग होता है, पादप का प्रजनन अंग कौन सा होता है? बताइए शाबाश। पादप का प्रजनन अंग कौन सा होता है? Focus on my goal. अरे सारी की सारी बातें आपको इसलिए बता रहा हूं कि आपको चीजें समझ में आए, वरना एक सेकंड लगेगी मैं आपको आंसर बताते हुए आगे निकल जाऊंगा। कौन कौन बच्चे इससे सहमत हैं कि थोड़ा सा थ्योरी भी बताया जाए?
बताओ शाबाश। पादप का प्रजनन अंग कौन सा है? तो याद रखना पादप का जो प्रजनन अंग है वो कौन सा है? फूल। क्या है भाई? फूल। पादप का प्रजनन अंग क्या है? फूल। जो आपका reproductive organ of a plant, पादप का अगर प्रजनन अंग पूछ लिया जाए तो कौन सा होता है? फूल होता है। रह जाएगी बात ध्यान में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए शाबाश, एचसीएल अम्ल कहां पर पाया जाता है? एचसीएल अम्ल कहां पर पाया जाता है? बताओ शाबाश। एचसीएल अम्ल कहां पर पाया जाता है? ऑप्शन है यकृत, दूसरा ऑप्शन है किडनी, तीसरा ऑप्शन है अमाशय और चौथा ऑप्शन है अग्नाशय। एचसीएल कहां पर पाया जाता है? सारे के सारे बच्चे बताएंगे एचसीएल कहां पर पाया जाता है। याद रखना एचसीएल की अगर बात की जाए, देखो एचसीएल का मतलब क्या होता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। एचसीएल का मतलब होता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक एसिड या हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। ये हमारे शरीर में कहां पर पाया जाता है? तो आपको याद रखना है कहां पर पाया जाता है, पेट में पाया जाता है। सर पेट ऑप्शन नहीं दे रखा तो इसी को क्या कहा जाता है? उदर कहा जाता है। इसी को क्या कहा जाता है? अमाशय कहा जाता है। इसी को क्या कहा जाता है? स्टमक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्टमक कहा जाता है। तो जो एचसीएल अम्ल होता है कहां पर पाया जाता है? आपका स्टमक के अंदर पाया जाता है। अब ये एचसीएल अम्ल करता क्या है, ये बात आपको इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आपने देखा होगा ये हमारे पेट में एसिडिटी कर देता है भाई। क्या कर देता है? एसिडिटी कर देता है भाई। आपको खट्टी डकारें आने लग जाता है। जब आप जंक फूड ज्यादा खा लेते हैं या मिर्च मसाला वाला भोजन खा लेते हैं तो आपको एसिडिटी हो जाती है। अब तुरंत जाएंगे डॉक्टर के पास या मेडिकल स्टोर पे जाते हैं, कहेंगे कि इनो दीजिए, और इनो पे आपको पता है मात्र पांच रुपए में एसिडिटी दूर भगाइए लिखा रहता है। तो आप इनो लेकर आएंगे, वो इनो किस मीडियम की होती है? बेस की। और जैसे ही आप ये इनो का यूज करेंगे पेट की एसिडिटी क्या हो जाएगी? छूमंतर हो जाएगी, गायब हो जाएगी। तो याद रखना आपसे एचसीएल किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है? पेट की एसिडिटी के लिए। दूसरा ये इंपॉर्टेंट है, स्टार कर रहा हूं और अलग पेन से लिख रहा हूं। क्या बता रहा हूं कि ये एंजाइम को, एंजाइम को एक्टिवेट करने का काम करता है। एंजाइम को एक्टिवेट करने का काम करता है भाई, एक्टिवेट करने का काम करता है, करने का काम करता है। एंजाइम को एक्टिवेट करने का मतलब क्या है? किसी भी एंजाइम को सक्रिय करने का काम करता है आपके पेट के अंदर है। कौन है? एचसीएल अम्ल। तो याद रखना कहां पर पाया जाता है? अमाशय में पाया जाता है। चलो एक छोटी सी बात बता दो मुझे, पेट का जो आकार होता है वो अंग्रेजी के किस अक्षर के समान होता है?
पेट का जो आकार होता है अंग्रेजी के किस अक्षर के समान होता है? बताइए शाबाश। पेट का जो आकार होता है वो अंग्रेजी के जे अक्षर के समान होता है। किसके समान होता है? जे अक्षर के समान होता है। रह जाएगी बात ध्यान में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए शाबाश, कौन सा प्रदूषण संकेतक पौधा है भाई? निम्नलिखित में से कौन सा प्रदूषण संकेतक पौधा है? बताइए शाबाश, कौन सा प्रदूषण संकेतक पौधा है? पांच सेकेंड है आपके पास, जल्दी से कमेंट कीजिए। प्रदूषण संकेतक पौधा कौन सा है? सारे के सारे बच्चे कमेंट कीजिए शाबाश। देखो अगर आपसे पूछा जाए कि कौन सा प्रदूषण संकेतक पौधा है तो याद रखना लाइकेन। कौन सा है? लाइकेन। इसको पोल्यूशन इंडिकेटर के रूप में, प्रदूषण सूचक के रूप में प्रयोग किया जाता है। प्रदूषण सूचक के रूप में प्रयोग किया जाता है। अब ये प्रदूषण सूचक के रूप में प्रयोग कैसे किया जाता है भाई? जहां पर ये पौधा होगा, अगर वहां पर मान के चलो किसी रूम के अंदर है, वहां पर अगर सल्फर डाइऑक्साइड की मात्रा है तो ये पौधा क्या नहीं करेगा? ग्रो नहीं करेगा। क्या नहीं करेगा? ग्रोथ नहीं करेगा, वृद्धि नहीं करेगा। क्या नहीं करेगा? वृद्धि नहीं करेगा। तो याद रखना, तो लाइकेन जो पौधा होता है इसका प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो याद रखना प्रदूषण सूचक के लिए किया जाता है। बताइए शाबाश, शैवाल का अध्ययन क्या कहलाता है? तो कल बताया था मैंने, शैवाल का अध्ययन क्या कहलाता है? फाइकोलॉजी कहलाता है। क्या कहलाता है? फाइकोलॉजी। कवक का अध्ययन क्या कहलाता है? माइकोलॉजी कहलाता है। क्या कहलाता है? माइकोलॉजी कहलाता है। शैवाल का अध्ययन फाइकोलॉजी कहलाता है और कवक का अध्ययन क्या कहलाता है? माइकोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, निम्नलिखित एसआई यूनिटों में कौन सा सही सुमेलित नहीं है भाई? कौन सा एसआई यूनिटों में सही सम्मिलित नहीं है? बताइए शाबाश। एसआई यूनिटों में कौन सा सही सम्मिलित नहीं है? पहला ऑप्शन है कार्य जूल, दूसरा बल न्यूटन, तीसरा द्रव्यमान किलोग्राम और चौथा दाब डाइन। एसआई यूनिट भाई आपको पता है जो वर्क होता है इसको मेजर किसमें किया जाता है? जूल के अंदर किया जाता है। जो आपका बल होता है, फोर्स होता है, इसको किसमें मेजर किया जाता है? न्यूटन में किया जाता है। मास को किसमें मापा जाता है? किलोग्राम में। मास की एसआई यूनिट क्या होती है? किलोग्राम। सर प्रेशर की तो ये डाइन आपकी सीजीएस यूनिट होती है, तो याद रखना डाइन जो होती है प्रेशर की एसआई यूनिट क्या होती है? पास्कल। क्या होती है? पास्कल। क्या होती है? पास्कल। सर अगर बात की जाए डाइन तो किसकी यूनिट है? तो डाइन किसकी यूनिट है? सर बल की यूनिट है। किसकी है? बल की। डाइन किसकी यूनिट है? बल की यूनिट है। तो दाब जो प्रेशर होता है किसकी एसआई यूनिट क्या होती है? पास्कल होती है। क्या होती है? पास्कल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए शाबाश, RRB ALP और टेक्नीशियन का पायलट बैच चला हुआ है। जिस भी बच्चे को railway की तैयारी करनी है वो इस बैच में एनरोल कर सकता है। साइंस मैं खुद पढ़ाऊंगा, मेरा नाम राहुल यादव है, आपको पता चल गया और आपको ये भी पता चल गया कि साइंस किस प्रकार से पढ़ी जाती है। तो सारे के सारे बच्चे इस बैच में एनरोल हों और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि और भी बच्चे इस बैच को परचेज कर सकें। नेक्स्ट देखिए सबस, यूपी पुलिस का भी हमारा क्रैश कोर्स चला हुआ है सिपाही बैच के नाम से, सीजीएल का संकल्प बैच चला हुआ है, आर्मी का अग्निवीर बैच चला हुआ है या अग्निवीर बैच चला हुआ है आर्मी के लिए, और झारखंड पुलिस का भी बैच चला हुआ है। तो जो भी बच्चा जिस एग्जाम की तैयारी करता है वो उस एग्जाम का जो बैच चला हुआ है उसमें एनरोल होकर अपनी तैयारी को बेहतर कर सकता है। नेक्स्ट देखो शाबाश, डेसिबल इकाई का प्रयोग जिसके मापन में होता है वह है, डेसिबल मापन का प्रयोग जिसके मापन में होता है वह कौन सी है? प्रकाश का वेग, ऊष्मा की तीव्रता, ध्वनि की तीव्रता, रेडियोधर्मी आवृत्ति। सारे के सारे बच्चे जल्दी से कमेंट कीजिए। किरण रोए, शाबाश, जल्दी से कमेंट कीजिए। सारे के सारे बच्चे कमेंट करो, एक बार कमेंट कीजिए शाबाश सारे के सारे बच्चे कि कौन कौन आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर देता है। मैं नाम बोलूंगा उसका। देखो अगर बात की जाए डेसिबल इकाई का प्रयोग किसके मापन में होता है तो याद रखना ध्वनि की तीव्रता किसमें होता है, इंटेंसिटी ऑफ है साउंड में। डेसिबल जो आपका होता है इसका प्रयोग किसमें किया जाता है, इंटेंसिटी ऑफ साउंड के लिए प्रयोग किया जाता है। रह जाएगी बात ध्यान में। आपसे कोई पूछे कि प्रकाश का वेग सबसे ज्यादा किसमें होता है तो याद रखना निर्वात में होता है। किसमें होता है? निर्वात में। कितना होता है? तीन गुणा दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड होता है। तीन गुणा दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड होता है। नेक्स्ट देखिए शाबाश, सबसे भारी धातु कौन सी है? बताइए शाबाश, सबसे भारी धातु कौन सी है? सारे के सारे बच्चे एक बार शेयर करो सेशन को। सबसे भारी धातु कौन सी है? ओस्मियम। कौन सी है? ओस्मियम। सबसे भारी धातु कौन सी है? ओस्मियम। आपसे कोई पूछ ले कि कैडमियम के कारण आपको कौन सा रोग हो जाता है? इटाई इटाई रोग हो जाता है। कौन सा रोग हो जाता है? इटाई इटाई रोग हो जाता है। भाई कैडमियम के कारण आपको कौन सा रोग हो जाता है? इटाई इटाई। आपसे कोई पूछ ले कि थोरियम के एस का क्या नाम है, तो क्या नाम है? मोनोजाइट। क्या नाम है? मोनोजाइट। थोरियम के एस का क्या नाम है? मोनोजाइट। रह जाएगी बात ध्यान में। तो सबसे भारी धातु है ओस्मियम, और सबसे हल्की धातु पूछी जाए तो लिथियम। सबसे हल्की धातु पूछ ली जाए तो कौन सी आएगी? लिथियम। तो आपका सही आंसर आएगा ऑप्शन है ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए शाबाश, निम्नलिखित में से कौन सा एक आवेश रहित कण है? भाई which of the following is a chargeless particle, कौन सा एक आवेश रहित कण है? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन या नन ऑफ these? बताइए शाबाश, कौन सा एक आवेश रहित कण है? सारे के सारे बच्चे बताएं कि कौन सा एक आवेश रहित कण है। थोड़ा सा जोश या उमंग की कमी है आप सब बच्चों में, क्या कारण है? खाना नहीं खाया सुबह से या कुछ और काम चले गए थे? बताइए शाबाश। अरे आज तो संडे है, सारे के सारे बच्चों में जोश जुनून होना चाहिए railway में लगने के लिए कि हाँ। बताओ शाबाश, अब की बार थोड़ा सा जोश आया सारे बच्चों में। कमेंट करते रहिए, आपको लगे कि हाँ हम बिल्कुल सामने बैठकर पढ़ रहे हैं, टीचर हमें पढ़ा रहा है, वो चीजें समझ में आ रही हैं। देखो कौन सा एक चार्जलेस पार्टिकल है भाई, किस पर आपका आवेश नहीं होता? तो किस पे नहीं होता? न्यूट्रॉन पे। इलेक्ट्रॉन पे कैसा चार्ज होता है? नेगेटिव चार्ज होता है। प्रोटॉन पे कैसा चार्ज होता है? पॉजिटिव। और न्यूट्रॉन क्या होता है? न्यूट्रल होता है। तो आवेश रहित आपका जो आपका पार्टिकल है वो कौन सा है? तो याद रखना न्यूट्रॉन। नेक्स्ट देखिए, न्यूक्लियॉन सामान्य नाम किसके लिए है भाई? न्यूक्लियॉन्स की बात की जाए तो ये सामान्य नाम किसके लिए है? रॉयल राज खान कह रहे हैं कि खाना नहीं खाया, क्यों नहीं खाया? बताइए शाबाश, न्यूक्लियॉन सामान्य किसका नाम होता है? देखो थोड़ा सा दो मिनट लगेंगे, मैं इस कंसेप्ट को समझा देता हूं। कोई भी एटम है, अगर कोई भी परमाणु है, उसके बीच में जो होता है वो क्या होता है? न्यूक्लियस। और इसी न्यूक्लियस के अंदर क्या क्या होते हैं? तो याद रखना न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं। क्या होते हैं? न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं। न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं। भाई जो भी आपका न्यूक्लियस है उसी के अंदर क्या होते हैं? न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं। अगर न्यूट्रॉन और प्रोटॉन की बात की जाए तो ये किससे मिलकर बने होते हैं? तो याद रखना न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का निर्माण किससे होता है? क्वार्क से। किससे होता है? क्वार्क से। न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का निर्माण होता है क्वार्क से। किससे होता है? क्वार्क से। क्वार्क से ही निर्माण होने के कारण इसी को क्या कहा जाता है? न्यूक्लियॉन्स कहा जाता है। इसी को क्या कहा जाता है? न्यूक्लियॉन्स कहा जाता है। तो न्यूक्लियस के अंदर या न्यूक्लियॉन्स में क्या चीजें पाई जाती हैं? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं। नेक्स्ट देखिए शाबाश, शराब का निर्माण किस प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप होता है भाई? शराब का निर्माण किस प्रक्रिया के कारण होता है? बता दीजिए ये तो। अरे बता दीजिए, झूम उठेगा इंडिया।
बताइए शाबाश, कौन कौन इसका सेवन करता है? सारे के जो बच्चे सेवन करते हैं उसकी कसम लगे जिसको आप सबसे ज्यादा प्यार करते हैं। बताइए शाबाश, ऐसा कौन कौन सा स्टूडेंट है मैं देखना चाहता हूं कि जो शराब का सेवन करता है। कोई स्टूडेंट नहीं है। अरे ये तो बहुत अच्छे स्टूडेंट हैं SSC maker का, एक भी स्टूडेंट ऐसा नहीं है जो आपका अल्कोहल का सेवन करता हो। क्लैपिंग कीजिए अपने आप के लिए, शाबाश, तालियां बजाइए अपने आप के लिए। बिल्कुल सारे के सारे बच्चे अपने लिए क्लैपिंग कीजिए अगर आप सच में ऐसे हैं। अगर झूठ आपने बोला है तो मैंने बता दिया आपको, उसकी कसम लगे जिससे आप प्यार करते हैं। अब देख लीजिए कौन किसको प्यार करता है। देखो शाबाश, अगर बात की जाए शराब का निर्माण किस प्रक्रिया के तहत होता है तो किण्वन, फर्मेंटेशन प्रोसेस के तहत शराब का निर्माण होता है। किसके तहत होता है? शराब का निर्माण होता है। रह जाएगी बात ध्यान में। नेक्स्ट देखिए शाबाश, लोहे का निष्कर्षण किस एस्क से होता है भाई? From which ore is iron extracted? लोहे का निष्कर्षण किस एस्क से होता है? बताइए शाबाश भाई, लोहा किस एस्क से निकाला जाता है? बताओ शाबाश। देखो अगर लोहे की बात की जाए तो आपको पता है लोहे के दो महत्वपूर्ण एस्क होते हैं, वैसे तो और भी होते हैं लेकिन दो याद रखने हैं आपको। एक होता है हेमेटाइट और एक होता है मैग्नेटाइट। मैग्नेटाइट, एक हेमेटाइट होता है और मैग्नेटाइट होता है। अगर हेमेटाइट की बात की जाए तो इसमें लगभग 70% लोहा होता है और मैग्नेटाइट में कितना होता है? 72%। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि किस एस्क में लोहे की मात्रा ज्यादा होती है तो किस में याद रखेंगे? मैग्नेटाइट में। भाई मैक्सिमम मात्रा किस में होती है? तो मैग्नेटाइट में। और अगर पूछ लिया जाए लोहे के एस कौन से हैं तो हेमेटाइट और मैग्नेटाइट ही ऑप्शन मिलेगा। देख लीजिए कौन सा है, हेमेटाइट। कौन सा है? हेमेटाइट। आपको पता है बॉक्साइट किसका है? एल्यूमिनियम का। किसका एस का है? एल्यूमिनियम का। सर सिनेबार भी कर सका कर रखा हमने तो किसका है? तो ये है पारे का। किसका है? पारे का। सिनेबार किसका है? पारे का। नेक्स्ट देखिए शाबाश, द्रव अधातु कौन सी है? लिक्विड नॉन मेटल कौन सी है बताइए शाबाश। लिक्विड नॉन मेटल कौन सी है? द्रव अधातु कौन सी है बताइए शाबाश। कौन सी द्रव अधातु है?
देखो, अगर बरम द्रव अधातु लिक्विड नॉन मेटल पूछी जाए तो कौन सी है? ब्रोमीन। कौन सी है भाई? ब्रोमीन। लिथियम क्या है? सबसे हल्की धातु, लाइटेस्ट मेटल है, सबसे हल्की धातु है, हल्की धातु है कौन सी? लिथियम। सोने की अगर बात की जाए तो सबसे कम क्रियाशील धातु भाई, सबसे कम क्रियाशील धातु है कौन है? सोना। रह जाएगी बात ध्यान में। नेक्स्ट देखिए शाबाश, किसमें कार्बन की प्रतिशतता अधिक होती है भाई? वो कौन सा कोयला है जिसमें कार्बन की मात्रा अधिक होती है? पहला है पीट कोयला, दूसरा बिटुमिन्स, तीसरा लिग्नाइट और चौथा एंथ्रेसाइट। बता दीजिए शाबाश, वो कौन सा कोयला है? सुमित करण बिल्कुल आर्मी अग्निवीर के बच्चे इस क्लास को ले सकते हैं और मैं गारंटी देता हूं, वादा करता हूं आपसे, एक भी क्वेश्चन आपका इन प्रैक्टिस सेशन से बाहर नहीं जाएगा। बताइए शाबाश, कौन से, किसमें कार्बन की प्रतिशतता अधिक होती है, किसमें कार्बन की परसेंटेज अधिक होती है? तो किसमें होती है? एंथ्रेसाइट में। किसमें होती है? एंथ्रेसाइट में। सबसे अच्छी क्वालिटी का जो कोयला है, सबसे उच्च गुणवत्ता का जो कोयला है, गुणवत्ता का जो कोयला है वो कौन सा है? एंथ्रेसाइट। और सबसे कम जो गुणवत्ता का कोयला है वो कौन सा है? तो याद रखना पीट कोयला। कौन सा है? पीट कोयला। अगर बात की जाए इसी में सबसे कम मात्रा मिलती है किसकी? कार्बन की। और सबसे ज्यादा किसमें मिलती है? एंथ्रेसाइट में। भारत में कौन से कोयले का प्रयोग किया जाता है? बिटुमिन्स कोयले का। अगर बात की जाए भूरा कोयला किसे कहा जाता है? तो लिग्नाइट को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? लिग्नाइट को। भूरा कोयला कहा जाता है लिग्नाइट को। रह जाएगी बात ध्यान में। नेक्स्ट देखिए, हीरा होता है मुलायम होता है, पारदर्शी होता है, रंगहीन होता है, विद्युत का सुचालक, अपारदर्शी एवं काला। तो याद रखना जो हीरा होता है क्या होता है? पारदर्शी एवं रंगहीन होता है, पारदर्शी एवं रंगहीन होता है। जो डायमंड होता है ये क्या होता है? ट्रांसपेरेंट एंड कलरलेस होता है। क्या होता है? Transparent and colourless. Next question देखिए, कृत्रिम हीरे को क्या कहा जाता है? कृत्रिम हीरे को क्या कहा जाता है? सिलिकॉन कार्बो सिलिकॉन कार्बाइड कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सिलिकॉन कार्बाइड कहा जाता है। सिलिकॉन कार्बाइड कहा जाता है किसे? कृत्रिम हीरे को। रह जाएगी बात ध्यान में भाई, कृत्रिम हीरे को, आर्टिफिशियल डायमंड को क्या कहा जाता है? तो याद रखना सिलिकॉन कार्बाइड कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Silicon carbide. नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? रसायनों का सम्राट किसे कहा जाता है? रसायनों का सम्राट किसे कहा जाता है? तो याद रखना रसायनों का सम्राट कहा जाता है सल्फ्यूरिक अम्ल को। किसे कहा जाता है? सल्फ्यूरिक अम्ल को। क्या फार्मूला होता है सर? H2SO4 होता है। क्या होता है? H2SO4।
इसी को क्या कहते हैं? म्यूरेटिक एसिड कहते हैं। क्या कहते हैं? म्यूरेटिक एसिड कहते हैं। म्यूरेटिक अम्ल कहते हैं किसे? आपका H2SO4 को। क्या कहते हैं? H2SO4 का म्यूरेटिक एसिड कहते हैं। आपसे पूछा जाए कि जो हमारे घरों में बैटरी होती है उसमें इलेक्ट्रोलाइट के रूप में, बैटरी में इलेक्ट्रोलाइट के रूप में, इलेक्ट्रोलाइट के रूप में हम किसका प्रयोग करते हैं? जो इन्वर्टर बैटरी होती है उसमें किसका प्रयोग करते हैं? सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? सल्फ्यूरिक अम्ल का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध के दही के रूप में जमने का कारण है भाई। भाई दूध का दही में जमना किसके कारण होता है? लैक्टोबैसिलस के कारण होता है। किसके कारण होता है? लैक्टोबैसिलस के कारण होता है। दूध का दही में जमना किसके कारण होता है? लैक्टोबैसिलस के कारण। विमा M L T minus two किसका फार्मूला होती है भाई? बताइए शाबाश, ये किसका डायमेंशनल फार्मूला होता है? चलो इस क्वेश्चन को बता देता हूं, दो मिनट लगेंगे आपका। सबसे पहले वेलोसिटी, जो वेग होता है उसका डायमेंशनल फार्मूला क्या होता है? वेग क्या होता है? स्पीड अपॉन में टाइम, स्पीड अपॉन में टाइम। अब स्पीड को किस में मापा जाता है? मीटर में। और टाइम को किस में मापा जाता है? सेकंड में। तो मीटर पर है सेकंड। अगर डायमेंशनल फार्मूला लिखेंगे तो क्या आ जाएगा? एम जीरो एल और टी माइनस है वन, टी माइनस है वन। अब एक्सेलरेशन है, त्वरण, त्वरण क्या होता है? वेलोसिटी अपॉन में, वेलोसिटी अपॉन में टाइम। तो इसका क्या आ जाएगा? Metre per second square, metre per second square. अगर डायमेंशनल फार्मूला लिखेंगे तो M zero L one T minus है टू, टी माइनस है टू। अगर बात की जाए वर्क का, अगर बात की जाए, अगर बात की जाए वर्क की, तो जो कार्य होता है ये क्या होता है? Force into displacement, force into displacement. तो सबसे पहले हमें फोर्स का फॉर्मूला निकालना पड़ेगा। अब फोर्स क्या होता है? बल क्या होता है? Mass into acceleration, mass into acceleration. Mass को किसमें मेजर किया जाता है? किलोग्राम में। एक्सेलरेशन को मीटर पर मीटर पर सेकंड स्क्वायर में। किसमें लिखा जाता है? मीटर पर सेकंड स्क्वायर में लिखा जाता है। इसको किसमें लिखा जाता है? मीटर पर सेकंड में। तो किलोग्राम के लिए किसका यूज करेंगे? एम का। मीटर के लिए किसका यूज करेंगे? एल का। और सेकंड के लिए किसका लिखेंगे? टी माइनस है टू का। किसका लिखेंगे? टी माइनस है टू का। तो M L T minus two, ये किसका फॉर्मूला आ गया? बल का। तो हमारा जो क्वेश्चन है इसका आंसर तो ये हो गया। अब वर्क का देख लेते हैं, कार्य का। फोर्स का क्या होता है? M L T minus है टू। अब डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? विस्थापन क्या होता है भाई?
बताइए शाबाश, जो डिस्प्लेसमेंट होता है उसको किससे डिनोट किया जाता है? एल से। तो क्या जाएगा? M L square T minus है टू। तो आपसे कोई भी पूछ ले कि वर्क का क्या होता है, M L square T minus है टू, तो ए ऑप्शन आपका सही था। सारे के सारे ऑप्शन मैंने डिस्क्राइब कर दिए, तो ध्यान रखना है आपको। ये थे आज के आपके क्वेश्चन। तो कैसा लगा आप सभी को ये सेशन, जल्दी से कमेंट करके बताएं। सारे के सारे बच्चे एक बार कमेंट करें किस किस को एक सेशन अच्छा लगा। आज आपसे दो मिनट बातें करेंगे, सारे के सारे बच्चे बताओ, सभी का नाम बोला जाएगा आज। बताइए शाबाश, किस किस को ये सेशन अच्छा लगा, सभी का नाम बोला जाएगा। यादव पीएसयूपी बाय मत कीजिए अभी, हम भी आपका इंतजार कर रहे हैं। आपने सुना होगा, इंतजार करते रहना चाहिए। अगर आपको सच में ही क्लास अच्छी लगी तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि सारे के सारे बच्चे कमेंट करें। अरे जितने आप बच्चे मुझे दिखाई दे रहे हैं, आपके कमेंट उसका एक परसेंट भी नहीं आ रहा। अरे आप इतना तो कर सकते हैं, एक सेकंड लगेगी आपको कमेंट करना है और दूसरा शेयर करना है। मैं आपसे वादा करता हूं एक बात का, आप जितना एप्रिसिएशन आप मुझे करेंगे, जितना आप सपोर्ट करेंगे, जितनी चीजों को बताने की कोशिश करेंगे, मैं वादा करता हूं आपसे उतना ही अच्छा और उतने ही सही तरीके से आपको कंटेंट बताऊंगा कि ये चीजें आपको पढ़नी चाहिए। बताऊंगा तो वैसे भी, लेकिन आपका थोड़ा सा जो अगर आप इस प्रकार से थोड़ा सा कमेंट करेंगे, शेयर करेंगे, आप सपोर्ट करेंगे, तो हमें लगेगा कि हाँ बच्चे सपोर्टिव हैं, पढ़ने के इच्छुक हैं। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much attending for this session, attending for a this session. धन्यवाद।